हेलो दोस्तों, नमस्ते। Saroj Ki Kitchen में आपका स्वागत है। आज मेरी किचन में बन रही हैं सर्दियों की खास तिलपट्टी। बहुत ही खास सुपर टेस्टी, सुपर क्रंची, बहुत ही कुरकुरी तिलपट्टी। राजस्थान की फेमस कुरकुरी तिलपट्टी, इसे तिल का पापड़ और तिल पापड़ी भी बोलते हैं। सुनिए आपने आवाज़, बहुत ही कुरकुरी तिलपट्टी सिर्फ दो चीज़ों से बनकर तैयार हो जाती है। ब्यावर की प्रसिद्ध तिलपट्टी बनाने की खास टिप आपको बताऊंगी, जिससे आप बिना परेशानी के बना सकेंगे। तो चलिए तिलपट्टी बनाना स्टार्ट करते हैं। कुरकुरी तिलपट्टी बनाने के लिए यहाँ मैंने एक कटोरी तिल लिए हैं और एक कटोरी चीनी ली है। यहाँ पर मैनेजमेंट बिल्कुल बराबर का रहेगा। जिस कटोरी या कप से आप तिल ले रहे हैं, उसी कटोरी या कप से चीनी लेनी है। इसमें ग्राम वगैरह की ज़रूरत नहीं है। कटोरी या कप का नाप सही रहेगा। तिल पट्टी बनाने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। इसके लिए केवल चाहिए दो चीज़ें। ये बच्चों और बड़ों को पसंद आएंगी। तो इसके लिए गैस पर चढ़ाएंगे कढ़ाई, इसमें डालेंगे तिल और गैस का फ्लेम लो रखेंगे और लगातार चलाते हुए हल्का सा सेकेंगे। इससे क्या होगा कि हमारी तिल पट्टी का टेस्ट और बढ़ जाएगा और तिल पट्टी को ज़्यादा समय तक रख सकेंगे। ब्यावर की तिल पट्टी सफ़ेद तिल से बनती है, आप चाहें तो ब्राउन से भी बना सकते हैं। मकर संक्रांति आने वाली है, उस पर तिल की बहुत सारी चीज़ें बनती हैं। तिल बहुत फ़ायदेमंद होता है, इसमें बहुत सारा कैल्शियम होता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है। तो ये बच्चों और बड़ों सबके लिए बहुत हेल्दी होते हैं। एक सर्दी ही ऐसा वक्त है जब हम तिल खा सकते हैं। अक्सर तिलपट्टी बनाने का सही तरीका पता नहीं होता है और ना ही रेशो का पता होता है कि चीनी कितनी लेनी है, तिल कितने लेने हैं और चाशनी कैसे बनानी है और तिल कब डालने हैं। चाशनी गाढ़ी है तो जल्दी से वो जम जाएगी और तिलपट्टी मिलेगी नहीं। ये मुश्किलें आती हैं। ऐसे नहीं बनती है तिलपट्टी। जो राजस्थान के ब्यावर की फेमस तिलपट्टी होती है, उसका सही तरीका मैं आपको बताऊंगी। लगातार तिल को चलाते रहें और गैस का फ्लेम लो रखें तो तिल हमारे हल्के भुन गए हैं।
और हल्के फूले फूले भी दिख रहे हैं। बस हमें इतने ही तिल भूनने हैं। अब गैस का फ्लेम बंद करेंगे और तिल को प्लेट में डालकर ठंडा होने देंगे और वापस कढ़ाई को गैस पर रखेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच घी। घी को पिघलने देंगे। घी हमारा पिघल गया है। अब इसमें डालेंगे चीनी और चीनी को लगातार चलाते रहना है। जब तक चीनी मेल्ट नहीं होती तब तक चलाते रहना है। चीनी को पिघलने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, परंतु स्लो गैस पर चलाते रहना है। आप देख रहे हैं हमारी चीनी थोड़ी मेल्ट होकर दानेदार होने लगी है। चीनी के दाने आपस में चिपक गए हैं। इसे लगातार चलाते ही रहना है। अब चीनी की पिघलने की शुरुआत हो गई है। आप देख रहे हैं चीनी एक जगह इकट्ठी हो गई है। अब थोड़ी पिघल रही है। पलटे पर चीनी चिपक गई है। इसे चाकू से हटाएँगे और चीनी पिघल गई है। अब इसमें अच्छी खुशबू के लिए थोड़ा सा इलायची पाउडर डालेंगे और मिक्स करेंगे और साथ ही डालेंगे तिल और साथ में डालेंगे पिस्ता कतरन और जल्दी से चाशनी में मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम बंद करेंगे और कढ़ाई को हटा लेंगे और फटाफट कढ़ाई में से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और स्लैब पर रखेंगे। पोर्शन को हाथ से घुमाएँगे और गोल करेंगे और बेलन पर घी लगाकर इसे बेलेंगे। जितना पतला हम बेल सकते हैं उतना पतला बेलेंगे। आप देख रहे हैं हमने एक बेल लिया है, दूसरा पोर्शन लिया है, उसे भी हाथ से गोल किया और इसे भी बेल रहे हैं। शुरुआत में बेलने में थोड़ी सी दिक्कत आती है क्योंकि वो गर्म होता है, धीरे धीरे ठंडा हो जाता है तब अच्छे से बेल जाते हैं। इसी तरह से हम तीसरा भी बेल रहे हैं और साइड में रखते जा रहे हैं। फटाफट ले रहे हैं पोर्शन को और गोल कर रहे हैं और चाकू से हटाकर गोल करके बेल रहे हैं। फटाफट बेलते चले जा रहे हैं। आपको बेलते समय शेप की चिंता नहीं करनी है, जैसा मिलता है वैसा आप बेलें। बाद में इसको शेप दे सकते हैं, कैंची से काट कर इसको गोल कर सकते हैं। आप देख रहे हैं हमने बहुत सारे बेल लिए हैं, इसी तरह हमने सभी को बेल लिया है। आप देख रहे हैं हमारी कढ़ाई में कुछ भी नहीं बचा है। तो लीजिए हमारी ब्यावर की फेमस तिल पट्टी बनकर तैयार हो गई है। ये बहुत ही पतली क्रिस्पी तिल पपड़ी बनकर तैयार हुई है। मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। आप देखिए कितनी पतली और कुरकुरी बनी है।
आप इसकी शेप पर मत जाइए, थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी हो सकती है, पर घर पर साफ़ सुथरी बनकर तैयार हुई है। बाज़ार में तो मशीनों से बनती है, हमने अपने हाथों से बनाई है। खाने में बहुत ही टेस्टी और बच्चे तो इसे जल्दी ही चट कर जाएँगे। और इस पट्टी की ख़ास बात यह है कि इसे बिना दांत वाले बूढ़े भी खा सकते हैं। इसे हमने चीनी से बनाया है। गुड़ वाली का वीडियो जल्दी ही शेयर करूँगी। तिल पट्टी को स्टोर करने के लिए कोई पेपर या बटर पेपर भी ले सकते हैं। एक तिल पट्टी रखें और पेपर, फिर तिल पट्टी रखें, फिर पेपर। इस तरह से आप स्टोर करके ये रख सकते हो, आपस में चिपकेंगी नहीं। आप बनाइए तो बहुत बढ़िया बनेंगी। पहली बार में ही मेरा विश्वास है कि आप बना लेंगे और आप मेरे तरीके से बनाएँगे तो एकदम कुरकुरी तिल पट्टी बनेगी। तो आप बनाइए और मुझे कमेंट्स करके बताइए कि मेरी तिल पट्टी की रेसिपी आपको कैसी लगी और मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्द ही सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक और इंस्टाग्राम को फॉलो करते हैं तो मेरे चैनल को फॉलो करें। धन्यवाद।